हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल और Facebook page Dhiman Rajesh Dhiman में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे Composition of Function से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस। मैं पहले भी रिलेशन एंड फंक्शन के ऊपर बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूं, अगर आप चाहें तो वो वीडियो जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं।
पहला क्वेश्चन है, find G O F and F O G if F X is equal to mod x and G X is equal to mod of five x minus two. तो सबसे पहले हम जी ओ एफ निकालेंगे पहले क्वेश्चन के लिए। तो G O F of X, O को हम रिप्लेस कर देंगे ब्रैकेट के साथ ऐसे। अब एफ एक्स की वैल्यू यहां से पुट कर देंगे और जी वैसे ही रहेगा, तो हम लिखेंगे ऐसे जी और यहां पर एफ एक्स की जगह लिख देंगे मोड एक्स। अब ये मेन स्टेप है, देखिए यहां पर जी एक्स ये इसके साथ कंपेयर करेंगे इसको, क्योंकि जी के आगे एक्स की जगह यहां पर मोड एक्स है, तो हम यहां पर भी ऐसे ही कर देंगे, जी एक्स की जगह मोड एक्स रख देंगे, तो हमें देखिए जी एक्स से क्या मिलेगा, जी और यहां पर एक्स की जगह मोड एक्स, जैसे यहां पर मोड एक्स है वैसे ही, तो जहां जहां एक्स है वहां वहां हम मोड एक्स रख देंगे। एक्स यहां पर है और यहां मोड एक्स आ जाएगा, तो हमें मिलेगा ऐसे मोड ऑफ, ये मोड तो पहले से ही चला हुआ है और इस एक्स की जगह मोड एक्स आ जाएगा ऐसे, फिर माइनस टू और ये हमारा आंसर आ जाएगा ऐसे। तो जी ऑफ मोड एक्स यहां से हमें मिलेगा फाइव, फिर x की जगह मोड x आ जाएगा माइनस एक्स और ये मोड एज it is रहेगा। यहां पर जो कुछ भी लिखा होगा उसको हम इस नंबर के साथ या इस फंक्शन के साथ रिप्लेस कर देते हैं और यही हमारा जी ओ एफ आ जाएगा। अब सेकंड एफ ओ जी निकालेंगे, तो F O G of X is equal to, O को हटा के हम ब्रैकेट लगाएंगे यहां पर, वो बनेगा एफ ऑफ जी एक्स। पहले हम x की इमेज अंडर जी देखेंगे, तो देखिए x की इमेज अंडर जी ये है, मतलब ये हुआ कि f की इमेज तो अभी हमने चेक करनी है, वो वैसे ही रहेगी। पहले g के अंडर x की इमेज देखेंगे, वो मिलेगी हमें mod of five x minus two ऐसे। अब देखिए यहां से, अब यहां पर f है, f, f के साथ अब हमने इस जो फंक्शन है इसकी इमेज देखनी है अंडर f, तो वो यहां से मिलेगी। और यहां से कैसे मिलेगी, जहां पर भी x है वहां पर ये फंक्शन आ जाएगा, ये सारा, मतलब ये सारा ऐसे इस x की जगह आ जाएगा और मोड तो वैसे ही रहेगा, तो हमें क्या मिलेगा, ये मोड के अंदर, और ये देखिए ये भी मोड के अंदर है तो ये मोड के अंदर ऐसे ही मिल जाएगा और ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो देखिए कैसे लिखेंगे फिर हम इसको, मोड, तो मोड ऐसे आ जाएगा और इस x की जगह ये सारा मोड के अंदर जो लिखा है, जो यहां पर लिखा जाएगा इस x की जगह देखिए जो ये लिखा गया है f ऑफ x, मतलब ये सारे का सारा, तो ये आएगा mod of five x minus two, और ये देखिए ये और ये एक जैसा है। और अगर किसी भी नंबर का हम एक बार मोड ले लें तो दो बार मोड लेने से भी वही नंबर रहेगा, मतलब ये मोड मीनिंगलेस हुआ दूसरी बार का। तो इसका मतलब आया फाइव एक्स माइनस टू का मोड जो एक बार आया वो ही हमारा आंसर हो जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर ये है, एफ एक्स की वैल्यू एट एक्स क्यूब दी हुई है और जी एक्स की value x power one by three. यहाँ पर भी हम जी ओ एफ निकालेंगे। यहाँ पर देखिए ओ को हटाएंगे तो यहाँ पर ब्रैकेट लग जाएगी। पहले स्टेप में तो एफ एक्स की वैल्यू जो भी मिलती है वो पुट कर देनी है। तो यहाँ पर g of eight x cube आएगा, एट एक्स क्यूब। दूसरा स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट होता है यहां पर। अब हम जी एक्स के साथ इसको रिलेट करेंगे, मतलब क्या है कि जो जी के अंदर यहां पर लिखा गया है उसको रिप्लेस कर देना है यहां पर, क्योंकि ये जी के साथ है। तो यहां पर इस एक्स की जगह ये आ जाएगा और यहां पर फिर जहां पर ये एक्स है वहां पर एट एक्स क्यूब रहेगा। तो अल्टीमेटली हमें यहां से आंसर मिलेगा इस एक्स की जगह eight x cube, eight x cube, eight x cube, और ये पावर फिर one by three as it is रहेगी। अब इसको अगर हम सिंप्लीफाई कर ले तो एट एक्स क्यूब को हम लिख सकते हैं टू एक्स पावर थ्री, और फिर यहाँ पर वन बाई थ्री तो पहले से है, ये थ्री थ्री कट गया, हमें मिला टू एक्स। तो जी ओ एफ आया टू एक्स के बराबर। जी ओ एफ के बाद अब निकालेंगे F O g of x. तो ये देखिए यहां पर फिर वैसे ही ओ को हटाएंगे तो ब्रैकेट लग जाएगी और जी एक्स जो लिखा है तो वो जी एक्स की वैल्यू पूरी की पूरी पुट कर देनी है। यहां पर हमें मिलेगा f of x power one by three, x power one by three. अब यहां पर एफ एक्स देखिए, एफ एक्स की वैल्यू ये है, यहां पर एफ के अंदर एक्स की पावर वन बाई थ्री है, मतलब क्या हुआ कि जो यहां पर लिखा है, जो हमें दिया हुआ फंक्शन है यहां पर वो इसकी वैल्यू पुट करेंगे। ऐसा ही करते हैं, x की वैल्यू वन बाई थ्री, तो यहां पर x की वैल्यू वन बाई थ्री पुट करेंगे तो इस x की जगह भी हमें x की पावर वन बाई थ्री पुट करना पड़ेगा और जो भी मिलेगा वो वैसे का वैसा ही लिख देंगे। तो eight into इस x की जगह ये लिखेंगे, मतलब x power one by three, और देखिए ये क्यूब तो वैसे ही है, और फिर और देखिए ये पावर और ये पावर खत्म हो गई, तो हमें यहां से मिलेगा एट एक्स, और ये इसका आंसर आ जाएगा एफ ओ जी का। अगला क्वेश्चन है, let f is a function from R to R be defined by f x is equal to x square minus three x plus two, then find f of f x. तो ये कैसे आएगा? सबसे पहले जहां पर एफ एक्स लिखा है वहां पर ये वैल्यू लिख देनी है पूरी की पूरी, x square minus three x plus two. अब उसके बाद देखिए यहां पर एफ ऑफ इस x की जगह ये सब कुछ है, तो यहां पर इस x की जगह ये सारा लिखना है दोबारा से फंक्शन, मतलब यहां से लिखा जाएगा और यहां से कैसे लिखेंगे, जहां जहां x है वहां वहां ये x square minus three x plus two लिखा जाएगा। तो यहां पर x आएगा एक ऐसे माइनस थ्री, फिर x आएगा, फिर प्लस टू आएगा। तो इस तरह से x square minus three x plus two, देखिए x square minus three x plus two, तो इस x की जगह ये लिखा जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा x square minus three x plus two, यहां भी x square minus three x plus two, और अब है a mine a plus b plus c whole square, तो इसको ओपन कर लेंगे, ये मिलेगा हमें ए स्क्वायर, हमें पता है a plus b plus c whole square क्या है, वो है a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c two c a. तो a square plus b square plus c square, उसके बाद आएगा plus two a b, a की जगह आएगा ए स्क्वायर, बी की जगह आएगा माइनस थ्री एक्स, फिर plus two b c, two b, b की जगह देखिए यहां पर ये टर्म और सी की जगह ये है, तो ये टू आएगा। उसके बाद टू सी ए, तो सी ये है, ए ये है, टू इंटू ए ऐसे। अब इसके साथ इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, फिर माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये मिलेगा हमें नाइन एक्स, और उसके बाद माइनस थ्री टू जार सिक्स और आगे प्लस टू। दोबारा से सिंप्लीफाई करेंगे इसको, तो हमें क्या मिलेगा, देखिए यहां पर x की पावर फोर, आगे यहां पर माइनस का स्क्वायर वो प्लस हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन मिलेगा, एक्स स्क्वायर स्क्वायर एक्स।
टू टू जार फोर मिलेगा, फिर यहाँ दो और तीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो छः मिलेगा और एक्स स्क्वायर एक्स, एक्स की पावर थ्री हो जाएगी, तो यहाँ मिलेगा सिक्स एक्स पावर थ्री। अब यहाँ टू टू जार फोर, थ्री जार ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व और सिर्फ एक एक्स है। यहाँ देखिए टू टू जार फोर एक्स स्क्वायर, फिर minus three x square as it is चलेगा, आगे प्लस नाइन एक्स, अब प्लस नाइन एक्स, फिर माइनस सिक्स प्लस टू से हमें मिलेगा माइनस फोर। अब फिर से इसको सिंप्लीफाई करेंगे, सबसे बड़ी पावर पहले फिर छोटी पावर उसके बाद। तो यहाँ देखिए ये है एक पावर थ्री की और यही लिखा जाएगा सिक्स एक्स क्यूब। अब ये टू की यहाँ पर, टू की यहाँ पर, टू यहाँ पर, तो इन दोनों को जब हम इकट्ठा करेंगे तो यहाँ से मिलेगा प्लस एक्स स्क्वायर, इन दोनों को मिला देंगे तो मिलेगा टेन एक्स स्क्वायर। अब माइनस ट्वेल्व एक्स और plus nine x minus three x मिलेगा इन दोनों से, इससे और इससे। अब ये और ये तो कैंसिल हो जाएगा और यही हमारा सॉल्यूशन आ जाएगा एफ ओ एफ एक्स। तो यहां पर सबसे पहले हमें निकालना है एफ ओ जी और उसको प्रूव करना है आइडेंटिटी फंक्शन के बराबर। तो एफ ओ जी कैसे आएगा, एफ ऑफ जी एक्स बन जाएगा, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया है। अब यहां पर जी एक्स की वैल्यू ये दी हुई है, उसको रख देंगे seven x plus four over five x minus three. अब यहां पर देखिए, यहां पर क्या है एफ ओ एक्स, तो ये एफ के साथ शुरू है, मतलब यहां से हमें वैल्यू मिलेगी। जहां जहां एक्स है वहां वहां हम ये वैल्यू पुट कर देंगे यहां से। तो यहां पर भी और यहां पर भी ये वैल्यू पुट करनी है देखिए, और लिखेंगे इसमें तो क्या लिखेंगे, थ्री इंटू इस एक्स की जगह और इस एक्स की जगह ये वैल्यू लिख देनी है, इंटू एक्स की जगह ये लिखा जाएगा seven x plus four over five x minus three plus four. फिर यहां देखिए, फिर फाइव इंटू एक्स की जगह फिर से seven x plus four over five x minus three minus seven रहेगा। अब फाइव एक्स माइनस थ्री को हटाने के लिए हम क्या करेंगे, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों जगह फाइव एक्स माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे।
तो जब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे फाइव एक्स माइनस थ्री से तो ऐसे लगेगा और यहाँ पर होगा तो ऐसे, और ये और ये कैंसिल हो जाएगा। जब फाइव एक्स माइनस थ्री यहाँ आएगा तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास ये बचा हुआ रह जाएगा। अब थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो जब थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी वन एक्स प्लस ट्वेल्व यहाँ से मिलेगा ट्वेंटी एक्स, फिर माइनस ट्वेल्व, यहाँ फाइव सेवन जार थर्टी फाइव एक्स, फिर plus twenty minus thirty five x plus twenty one. और जब इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ से मिलेगा फोर्टी वन एक्स और ट्वेल्व और ट्वेल्व कैंसिल हो जाएंगे। इसी तरह से यहाँ थर्टी फाइव कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से हमें मिलेगा इन दोनों टर्म से फोर्टी वन और फोर्टी वन फोर्टी वन ख़त्म, एक्स मिल जाएगा। और एक्स को हम लिख सकते हैं आइडेंटिटी, और आइडेंटिटी किसका, ए, मतलब इसका डोमेन जो होगा वो ए, जो ए सेट है वहां पर बिलोंग करेगा। अब इसी फंक्शन के लिए हमने निकालना है gof। तो इस ब्रैक इस ओ को हटाएंगे तो यहाँ ब्रैकेट लग जाती है, हमारे पास आएगा जी और ब्रैकेट के अंदर एफ एक्स। फिर इस एफ एक्स की वैल्यू यहाँ से पुट कर देंगे और जी एज it is रहेगा। तो एफ एक्स कहाँ से आएगा, यहाँ से, और कितना आएगा three x plus four over five x minus seven. अब यहाँ देखिए जहां जहां एक्स है, क्योंकि हम जी के बारे में बात कर रहे हैं और जी यहाँ पर है, मतलब ये जो सारे का सारा लिखा है रैशनल फंक्शन वो यहाँ पुट होगा, और यहाँ का मतलब है यहाँ भी और यहाँ भी पुट होता है। तो अल्टीमेटली इसका मतलब ही यही होगा, जी एक्स को हम ये लिखेंगे तो यहाँ से हमें मिलेगा सेवन इंटू ये एक्स जो इससे रिप्लेस होगा प्लस फोर, फिर यहाँ पर फाइव इंटू इस एक्स की जगह जो यहाँ से रिप्लेस होगा माइनस थ्री। तो यहाँ क्या लिखना है हमने, देखिए यहाँ लिखेंगे हम three x plus four over five x minus seven, यहाँ भी वैसे ही लिखेंगे three x plus four over five x minus seven. अब इसको जब सोल्व करना है तो जैसे हमने पिछली बार किया है वैसे ही करेंगे। अब की बार हम फाइव एक्स माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को, ताकि ये कैंसिल हो जाए। तो यहाँ पर ये और यहाँ पर ये कैंसिल हो गया और हमें क्या मिलेगा, देखिए अब हमें यहाँ से मिलेगा सेवन से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी वन एक्स, फिर plus twenty four eight, twenty eight plus, अब फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी एक्स फिर माइनस ट्वेंटी एट। अब यहाँ फिफ्टीन एक्स मिलेगा, फिर twenty minus fifteen x plus ट्वेंटी वन। अब इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा फोर्टी वन एक्स, और ये और ये तो कैंसिल हो जाएंगे, सेम नंबर है। फिफ्टीन एक्स फिफ्टीन एक्स एक जैसे हैं, वो भी कैंसिल हो जाएंगे। यहाँ से ट्वेंटी और ट्वेंटी वन को ऐड करेंगे तो फोर्टी वन, फोर्टी वन भी खत्म हो जाएगा और यहाँ से मिलेगा हमें आइडेंटिटी मैट्रिक्स। लेकिन जब हम इसको चेक कर सकते हैं तो ये x जो है वो f की इमेज देगा और जो f का डोमेन आएगा उसको, जो f की रेंज आएगी उसको फिर से यहाँ पर g, मतलब ये b आ जाएगा, b के सेट b के एलिमेंट्स को दिखाएगा और आइडेंटिटी दिखाएगा, मतलब सेम एलिमेंट को दिखा देगा। तो फ्रेंड्स ये था आज का video Composition of Function के ऊपर। मुझे पूरी उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह मैथ्स के ऊपर वीडियो देखने के लिए। अगर आपने ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज के ऊपर देखी है तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।